ये गाईज वेलकुम बेक टो मैं चैनल आज आए हम अपने घर के उपर भी एक हनमान मंदीर है वहाँ पर हम आए हैं देखिए कितना संदर मंदीर है तो आज मंगलवार है तो हमने सुचा कि हम हनमान जी के थोड़ी दर्सन कर लें तो गाईज ये है हनमान जी का मंदीर ये है मैया बना वाज़ो मंदीर है और ये है फुराना मंदीर आरे इस सब्स्क्राइब कर लिए और यहां पोरतえば पूजा कर लिए और हमने दिया जला लिया है है यहां पर प्रेम रख दिया है और हनमान जी के दर्शन भी कर लिए हैं तो आप from II के दर्शन कीजी ये देखिए कष데श यह फर मांजी की नई वाली मूर्थी देखे कितनी अच्छी है अभी अभी यह मंदिर बना है ठीक है गाइस अब हम चलते हैं बाहर की ओर तो हम आपको बाहर का व्यू दिखाते हैं मंदिर का जो भी नया बना है तो गाइस यह है नया जो बना भी मंदिर है यहाँ पर और लोग पी आए है आज मौ Haitum देखे गई मौ simulations आज बहुत कोरा लगए मौ सम मतलब बारिस आने वाला मौ सम हो रहा है तो देखे आज के मौसम के हाल तो गाइस अब हम दिखाते आपको पुराने वाला मंदिर इसका तो यह था पुराने वाला मंदिर देखे बन्दर है इसके छ़ट पर बहुत सार देखी कितनी अच्छी है यह हनमान जी का मंदिर बहुत पुराना है और यहाँ पे इनके नाम लिखे गए हैं जिन्नोंने इनको यह नई वाली मंदिर के निर्माण में दान किया है उनके सबके नाम यहाँ पे लिखे हैं अभी लिखा है निर्माण कारी ही 2020 में हुआ था तो यह हनमान जी की मूर्थी है और इसके चारूर का व्यू देखिया आप देखिया यह गांव है भंडारी गांव देखिया इस मौसम कैसा हो रहा है कितनी अच्छी वादियां लगनी खुबसूरत सी यहाँ पे एक सीला है यहाँ इसकी भी यहाँ पे पूजा होती है यह मेरी सासु मौम जो पूजा कर रही है यहाँ पे छोटा सा सीव लिंग भी है तो यहाँ पे आपको सीव जी के दर्शन भी करने को मिल जाएंगे अभी मेरी सासु मौम पूजा कर रही है मैं ने कर लिए और तो पूझा तो गाईज देखे आप कितने सारे बंदर आ रह doe हैं पिछिँ को भी देख रही हैं बंदर होगे लोए तो गाईजE स्टार्ट हो गई है अब ये देखें मैं बूल ली थी आ कि बारीस स्टार्ट होने वाली है तो गैस बारिस होने लग गई है तो गैस अपने दिखा दिखा दिया अपर आपके फ्लावर्स जो लगा रखे हैं आपे लिए देखे गैस ये चारों और इसके फ्लावर लगे हैं अगर गैस आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लावर्स आपके लिए अप्सक्राइब चैनल थैस पर वाचिए